इस वीडियो में मैं आपके साथ इंजीनियर, LLM इंजीनियर का जॉब रोल आपको दिखाई देगा और मुझे कॉंस्टेंटली आपकी तरफ से ये मैसेज आता रहा है कि सर्फ प्लीज आप हमें डीप लर्निंग का एक कॉंप्रियंसिव रोड मैप बना के दो बिकॉज आपको भी ये पता है कि डीप लर्निंग इस लाइक दा फंडनामेंटल टेक्नोलजी बिहाइंड जैन एई एंड लेलम्स अगर आप भी इस पुजिशन में हो जहां पर आप चाहते हो कि आप एक जैन एई इंजीनियर बनो और उसके लिए आप एकदम scratch से अपना knowledge बिल्ड करना चाहते हो तो deep learning सीखना सबसे important है इस वीडियो में अगर आप मेरे साथ end तक रहते हो तो I promise you कि मैं आपके सामने एक बहुत detailed comprehensive roadmap रखूँगा जिसको अगर आप 6 months follow करते हो तो फिर I promise you आपको deep learning का बहुत अच्छा knowledge हो जाएगा इस roadmap में आपको क्या-क्या मिलने वाला है इस roadmap में first of all आपको एक बहुत detailed plan मिलेगा कि कब किस चीज़ के बाद आपको कौन सा topic cover करना है उसके साथ-साथ मैं आपको एक बहुत ही well covered curriculum provide करूँगा जहां पर एक-एक topic लिखा हुआ है कि आपको क्या-क्या पढ़ना है और साथी साथ मैं आपको एक resource list भी provide करूँगा जिसमें कि सारे के topics कहां से पढ़ने है ये information आपको मिलेगा ठीक है तो this is my plan थोड़ा सा हो सकता है ये video लंबा हो but the goal is कि मैं आपको बहुत बढ़िया roadmap देना चाहता हूँ with all the possible resources तो एक काम करते हैं roadmap को start करने के पहले मैं आपके साथ ये discuss करना चाहता हूँ कि इस roadmap को मैंने plan कैसे किया है कितने parts में roadmap divided है तो अगर आप अपने screen पर देखो तो आपको सबसे पहले अंदाजा लग जाएगा कि हम इस roadmap में क्या-क्या discuss करने वाले है मैंने इस पूरे roadmap आपको five parts में divide किया है in the first part हम सबसे पहले discuss करेंगे कि what are the prerequisites to learn deep learning ये एकदम ऐसा beginner friendly field नहीं है ऐसा नहीं है कि आप 12 से निकले और आप सीधे deep learning पढ़ने लग जाओ देरा certain prerequisites जो आपको आने चाहिए तभी आप deep learning अच्छे से समझ पाओगे वो हम इस section में cover करेंगे उसके बाद second जो हम section cover कर रहे है इस roadmap में वो है curriculum जहाँ पे मैं आपको बहुत detail में समझाऊंगा कि क्या-क्या topics आपको किस order में cover करने है third number पे आता है projects जहाँ पे again मैं आपको कुछ ideas दोंगा कि आपने अगर एक बार थोड़ा सा deep learning पढ़ लिया तो उसको practically आप कैसे projects में convert कर सकते हो fourth number पे आते है tools deep learning is a technology और technology को execute करने के लिए आपको tools चाहिए होते है deep learning में भी बहुत सारे tools है मैंने बहुत अच्छे से categorize कर लिया है सारे tools को और वो मैं आपको एक-एक करके बताऊंगा and last में I'll share you all the resources जो मैंने खुद follow की है personally और मुझे बहुत पसंद है and I really hope what resources जब आप follow करोगे तो within six months आप एक बहुत काबिल deep learning engineer बन जाओगे ठीक है तो I'm super excited I really hope आप भी हो let's start the roadmap तो सबसे पहले बात करते हैं prerequisite की तो deep learning सीखने के लिए आपको कुछ चीजे पहले से आनी चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ in fact एक बहुत common question जो मुझसे पूछा जाता है कि sir हम क्या directly deep learning पढ़ना start कर सकते हैं even before learning machine learning और मैं हमेशा उनसे बोलता हूँ कि नई आपको एक certain order में चीजे सीखनी चाहिए तभी आप चीजे अच्छे से सीख पाऊगे तो उसके लिए you need to learn certain things और वही चीजे मैं आपको भी बताता हूँ आपको precisely तीन चीजे आनी चाहिए first आपके पास थोड़ा सा mathematical foundation होना चाहिए ठीक है थोड़ा maths आपको आना चाहिए जिसके बिना आप deep learning ठीक से नहीं समझ पाऊगे मेरे experience में जो सबसे important mathematical foundation आपको चाहिए है deep learning के लिए वो है linear algebra linear algebra मतलब vectors, matrices, tensors का knowledge उनके बीच में आप कैसे manipulation करते हो कैसे mathematical operations लगाते हो ये सबका आपको basic idea होना चाहिए 11-12th level वाला linear algebra भी अगर आपको आता है तो you are good ठीक है तो linear algebra I feel is one of the most important mathematical foundations required for deep learning second number पे आता है calculus calculus does not mean कि आपको पूरा का पूरा calculus चार्ट जाना है आपको बस कुछ चीजे सीखनी है और वो mostly optimization के around है तो यहाँ पे आपको differentiation का अच्छा knowledge होना चाहिए maxima minima का अच्छा knowledge होना चाहिए ये सारी चीजे अगर आपने सीख ली तो इससे जादा requirement नहीं रहता उसके बाद थोड़ा बहुत आपको probability आना चाहिए because end में जब हम results वगएरा को process करते है deep learning में तो आपकी probability की कुछ theory महाँ पे apply होती है तो जो भी आपने probability में basic theorems वगएरा पढ़ी है based theorem हुआ, conditional probability हुआ independent events हुआ इस तरह की चीजे आपको पहले से पता होनी चाहिए and lastly आपको थोड़ा बहुत statistics का भी idea होना चाहिए because roughly यहाँ वहाँ आप देखोगे कि statistical terms use किये जाएंगे जब भी आप deep learning पढ़ने जाओगे ठीक है, अगर मैं आपको इसी point पे resources दिखाऊँ अगर आपके दिमाग में doubt आ रहा है कि from where can we learn these mathematical foundations तो मैंने आपके लिए 3 resources curate किये है let me show you the first one जो first resource है वो मेरे खुद के youtube channel से मैंने उठाया है so मेरे channel पे अगर आप जाओगे तो आपको एक maths for machine learning playlist मिलेगा जिसमें around 23 lectures है these are lectures actually, I am not calling them videos because यह थोड़े बड़े videos है around 2-2 घंटे के अगर आप यह videos देख लेते हो तो यह मैंने इस तरीके से curate किये है कि यह सीधे सीधे machine learning को target करते है मैंने यहापे maths नहीं पढ़ा है यहापे मैंने maths for machine learning पढ़ा है तो this is a very very complete playlist जो आप follow कर सकते हो इसके अलावा अगर आप कुछ और अच्छे resources चाहते हो especially for linear algebra तो you should go through this playlist called essence of linear algebra by this great youtube creator 3blue1brown ठीक है अगें यहापे around 16 videos है और आपको सब कुछ देखने की जरूरत नहीं है आप अगर सिर्फ और सिर्फ 10 videos भी देख लेते हो तो it is more than sufficient ठीक है and one more resource that I would recommend is Khan Academy Khan Academy में आपको math से related बहुत simple explanations मिलेंगी मैंने personally यह videos देखे हैं and I can recommend them they are really really good तो अगर आप यह 3 resources भी अच्छे से follow कर लेते हो तो trust me maths वाला जो part है उसके साथ आप ready रहोगे ठीक है तो maths तो हो गया इसके अलावा और क्या आना चाहिए आपको इसके अलावा आपको थोड़ी सी programming आने चाहिए ठीक है programming का मतलब आपको at least एक programming language आनी चाहिए आपको पता है machine learning AI के space में python is the leader तो आपको python के fundamentals आने चाहिए और आपको python की कुछ libraries के साथ experience होना चाहिए जैसे की numpy जिसकी help से आप numerical arrays वगरा create करते हो pandas जिसकी help से आप data manipulation करते हो and matplotlib जिसकी help से आप graphs वगरा plot करते हो again अगर आप चाहो तो आप इस resource पे जा सकते हो again मैं अपने channel का एक playlist आपके साथ share करना चाहते हो इस playlist का नाम है data science mentorship program इसमें अगर आप शुरू से पढ़ना start करो तो मैंने python पढ़ाया है python में आपको बहुत deep जाने की जरूरत नहीं है जो basic programming constructs हैं बस उतना अगर आपने समझ लिया काफी है उसके बाद you can jump ahead to numpy to pandas and to matplotlib और that's it surface level पे भी अगर आपको आता है तो आप deep learning पढ़ने के लिए ready हो ठीक है and lastly programming आने के बाद sorry what I'll do is yeah sorry about that so maths का foundation आपको आगया programming के fundamentals आपने सीख लिए third चीज जो आपको थोड़ी आनी चाहिए वो है machine learning ठीक है because after all deep learning is a part of machine learning deep learning का जो workflow है वो exactly machine learning के जैसा ही है बस जो algorithms आप use करते वो थोड़े different होते है तो आपको machine learning के थोड़ी understanding होनी चाहिए ठीक है तो machine learning में data को कैसे लाया जाता है उसके उपर pre-processing कैसे की जाती है उसके उपर थोड़ा बहुत feature engineering कैसे किया जाता है model building कैसे की जाती है model का evaluation कैसे किया जाता है cross validation कैसे किया जाता है what are the different metrics यह सारी चीज़े आपको थोड़ी पता होनी चाहिए ठीक है again अगर आपको यह सीखने के लिए एक resource चाहिए तो I would recommend one of my playlists this is a famous playlist of my channel it's called 100 days of machine learning जहाँ पर अगर आप शुरू के शायद 50 videos अगर देख लोगे तो वो काफी रहेंगे आपको पूरा का पूरा playlist cover करने की जरूरत नहीं है ठीक है तो यह हो गया prerequisite तीन चीज़े आपको आनी चाहिए deep learning पढ़ने पढ़ना शुरू करने के पहले maths का foundation programming and machine learning और अगर आप दिन में 3-4-5 गंटे dedicate करो तो मुझे लगता है within one month आप ये सारे prerequisites cover कर सकते हो ठीक है मैंने आपको exact resources pinpoint कर दी है आपको बस जाना है और वो videos देखने है ठीक है तो ये बात हो गई prerequisites की अब हम move करते है main part पे जहाँ पे हम discuss करेंगे कि what are what is the exact curriculum that you need to follow in order to learn deep learning properly और साथ ही साथ मैं आपको projects भी बता दूँगा ठीक है तो पूरे के पूरे curriculum को मैंने six parts में divide किया है the first part is artificial neural network जिसको हम ANN बुलाते हैं second part में है how to improve a neural network third part में है convolutional neural network fourth part में है RNN fifth part में है seek to seek networks या फिर transformers आप बोल सकते हो और sixth part में unsupervised deep learning तो पूरे पूरे curriculum को मैंने six parts में divide किया है यहाँ पर इस diagram में आपको major points सारे के सारे cover होते हुए दिखाई देंगे बट साथ ही साथ मैंने क्या किया है एक बहुत detailed road map not road map curriculum prepare किया है वो मैं आपके साथ share करता हूँ so this document this is the document जहाँ पे topic में आपको exactly क्या क्या चीज़े पढ़ नहीं है no down कर रख है around 23 pages का यह curriculum है बट इससे जदा detailed curriculum आपको नहीं मिलेगा और इतना अगर आपने पढ़ लिया तो इससे जदा कि आपको requirement नहीं है आप बहुत अच्छे level का deep learning engineer for sure बन जाओगे तो what I will do is कि मैं यहां से आपको चीज़े समझाऊंगा और मैं इस document को constantly refer करूँगा तो सबसे पहले बात करते हैं first section of the curriculum की that is artificial neural network ठीक है तो जब आप deep learning पढ़ना शुरू करते हो तो आपको सबसे पहले जो चीज़ सीखनी होती है वो होता है artificial neural network ठीक है तो आपको यहां पे सबसे पहले यह सीखना है कि artificial neural networks बनाए कैसे जाते हैं उसमें आपको basic fundamental concept सीखने पढ़ेंगे कि nodes क्या होते हैं layers क्या होते हैं उनके बीच के जो connections होते हैं weights क्या होते हैं biases क्या होते हैं उनको किस तरीके से आप architect करते हो यह सारी चीज़े आप यहां पे सीखते हो उसके बाद उसके अंदर कुछ और concept सोचें जैसे की activation functions क्या होते हैं आप कैसे neural network को train करते हो forward propagation क्या होता है back propagation क्या होता है optimize कैसे करते हो gradient descent कैसे लगता है gradient descent के कौन से अलग-अलग variants आप apply कर सकते हो यह सारी चीज़े आप ANN के अंदर पढ़ते हो अगर आप इस curriculum में जाओ तो यह जो section A है यहाँ पे बहुत detail में सब कुछ लिखा हुआ है सबसे पहले you will start with the biological inspiration जहाँ पे आप यह सीखते हो कि कैसे deep learning inspire हुआ है human biology से उसके बाद थोड़ा बहुत history अगर आप पढ़ लोगे कि deep learning की शुरुआत कैसे हुई थी over the years क्या क्या हुआ तो अच्छा रहेगा उसके बाद में इंची शुरू होती है perceptron which is the single unit और multi-layer perceptron जहाँ पे आप multiple perceptrons को मिला करके artificial neural network बनाते हो उसके बाद layers का क्या concept है input layer क्या होता है hidden layer क्या होता है output layer क्या होता है उसके बाद हर node के अंदर जो activation function होते है उनके पीछे का mathematics क्या है what are the different types of artificial activation functions sigmoid हुआ, tanage हुआ, relu हुआ इनके बारे में आप पढ़ते हो उसके बाद जब आप एक बार architecture सीख जाते हो उसके बाद आप सीखते हो कि data जब भेजा जाता है तो forward propagation कैसे होता है data आगे कैसे जाता है फिर उसके बाद आप कुछ और concept सीखते हो कि loss functions क्या है और उनको कैसे handle किया जाता है उसके बाद एक बहुत important topic होता है back propagation तो back propagation के through कैसे model को train किया जा रहा है यह आपको सीखना होता है and lastly आप optimization के fundamentals सीखते हो कि gradient descent कैसे आप apply करते हो और फिर उसके क्या-क्या variants है यह सब आपने शायद सुना होगा अगर आपने पहले कभी भी थोड़ा भी deep learning पढ़ा है Adam, Adagrad, Momentum, etc तो यह चीज़े आपको यहाँ पे cover करनी है in the first part in the first part ठीक है कहां से cover करनी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ आपको again मेरे channel पे जाना है and you have to search for 100 days of deep learning और आपको यह playlist मिलेगी जिसमें around 84 videos है as of now और आपको first section cover करने के लिए video number अब यहाँ पे number मुझे दिखाई नहीं दे रहा है but I'll tell you कौन से video तक आपको cover करना है यहाँ तक gradient descent तक यहाँ तक आपको cover करना है यहाँ तक अगर आपने सारे videos देख लिए तो आपका यह जो first section है यह आप cover कर लोगे और इस document में आप यहाँ तक पहुँच जाओगे इस जगे तक ठीक है उसके बाद अगर हम बात करें तो आता है second section of the curriculum जहाँ पे आप ने जो neural network बनाना सीखा है उसको आप improve करना सीखते हो क्योंकि जब आप simply neural network को apply करोगे किसी data set के उपर तो आप देखोगे कि generally जो performance आ रहा है वो उतना भी अच्छा नहीं आता है तो आपको थोड़ी सी महनत करनी पड़ती है अपने neural network को improve करने के लिए क्योंकि neural network में बहुत तरह की परिशानिया हो सकती है तो यहाँ पर आपको कुछ concept सीखने पड़ेंगे जैसे की vanishing gradient problem क्या होता है exploding gradient problem क्या होता है इन सारी concepts को सीखने के बाद फिर आप सीखते हो कि what are the various techniques to overcome those problems ठीक है तो यहाँ पर आप बहुत तरह के concept सीखोगे जैसे की early stopping क्या होता है model की training चल रही है चल रही है बट को improvement नहीं हो रहा है तो आप training को कैसे रोक सकते हो शुरू में फिर आप सीखोगे regularization का concept जो आपने machine learning में भी पढ़ा था आप सीखोगे dropouts का concept आप सीखोगे अलग-अलग type के weight initialization techniques आप सीखोगे अलग-अलग type के optimizers जो मैंने अभी आपको बताए Adam, Adagrad, RMS prop उसके बाद आप सीखोगे batch normalization का concept and lastly, आप ये भी सीखोगे कि आप hyperparameter tuning कैसे कर सकते हो एक neural network के अंदर so again, अगर मैं आपको दिखाऊं इस document में तो ये section 10 and onwards आप section 2 में चले जाते हो यहाँ पे आप optimization algorithms पढ़ रहे हो उसके बाद आप regularization पढ़ रहे हो regularization में ही drop out आजाता है early stopping आजाता है then comes hyperparameter tuning चहाँ पे आप अलग-लग चीजों को hyperparameter tune कर सकते हो, जैसे कि learning rate, batch size number of epochs, network का architecture vanishing and exploding gradient के बारे में आप पढ़ोगे weight initialization techniques के बारे में पढ़ोगे और batch norm के बारे में पढ़ोगे इतना अगर आपने सीख लिया तो trust me आपको काफी idea लग जाएगा कि एक given neural network को कैसे आप improve कर सकते हो again कहां से पढ़ना है अगर आप हमेरे playlist में जाओ तो यह जो वीडियो है vanishing gradient problem इसके बाद से अगर आप पढ़ना start करो तो you can go down and you can reach here this video Keras Tuner Hyperparameter Tuning and Neural Network यहां तक अगर आपने पढ़ लिया तो आपका section 2 जो है वो भी cover हो जाएगा this much ठीक है अब यहां तक अगर आप पहुँँच गए यह topics अगर आपने exactly जैसे मैंने बोला है cover कर लिया तो I would recommend इस जगे पे रुक करके आपको कुछ projects बनाने चाहिए ठीक है basic projects ही बनाओ लेकिन कुछ projects बना लो so that जो भी अभी तक आपने सीखा है वो validate हो जाए तो कई तरह के projects आप यहां पे कर सकते हो जैसे यहां पे मैंने लिख रखा है आप MNES dataset को उठा करके उसके उपर एक neural network apply कर सकते हो आपको textual data लेकर के उसके उपर sentiment analysis कर सकते हो customer churn problem के उपर काम कर सकते हो even recommendation systems भी आप इस point पर बना सकते हो again अगर आप मेरे channel पर जाओ और इस playlist में अगर आप जाओ तो यहां पर बीच में आपको तीन videos दिखाई देंगे customer churn prediction handwritten digit classification and GRE admission prediction यह तीन videos अगर आप देखो तो यहां पर मैंने बहुत basic level पर ही सही बट projects करके दिखाई है इसके अलावा भी अगर आप मेरे project वाले playlist में जाते हो मेरे channel पर वहां पर भी आपको कुछ deep learning projects मिल जाएंगे जो आप बहुत आसानी से use कर सकते हो अपना understanding develop करने के लिए ठीक है तो इस point तक हमने हमारे curriculum में जो 6 sections थे उनमें से 2 sections को cover कर लिया है अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे third section के तरफ जो की है convolutional neural networks ठीक है तो let's talk about CNNs so as you know deep learning इतना important field इसलिए बन पाया because वो दो बहुत important modalities के उपर बहुत अच्छे results देता है कौन कौन सी modalities one is images and video data and second is textual data तो आपके deep learning के अंदर एक kind of architecture होता है जो image based data के उपर बहुत अच्छे results देता है उसी को हम CNN बोलाते है convolutional neural network तो यह जो section है यहाँ पर आप सीखते हो कि CNN को कैसे build किया जाता है और उसको image based data के उपर कैसे apply किया जाता है to solve various problems ठीक है तो यहाँ पर आपको क्या क्या सीखना होता है मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले आपको यह सीखना होता है कि image based data में ऐसी क्या problem है कि पहले वाला जो neural network है ANN वो काम नहीं करता CNN में ऐसी क्या खासियत है कि वो image based data के उपर अच्छे से काम कर पाती है ठीक है तो सबसे पहले आपको यह सीखना है उसके बाद CNN में कुछ operations आपको सीखने होते है जैसे कि convolution operation होता है pooling operation होता है padding operation होता है तो यह कुछ computer vision की domain में कुछ operations है जो image के उपर आप perform करते हो वो आपको सीखना पड़ेगा एक बार जब आप CNN operations सीख जाते हो फिर आप CNN का architecture कैसे बनाया जाता है वो सीखते हो उसके बाद आप CNN के अंदर कैसे पूरा का पूरा training किया जाता है वो आप सीखते हो उसके बाद आप कुछ pre-trained models के उपर काम करना start करते हो तो बहुत सारे पहले से बने हुए CNN architectures है जो बहुत famous है और बहुत अच्छा काम करते है उनको आप सीखते हो इस concept को transfer learning भी बुलाया जाता है और उसके बाद आप थोड़ा सा और आगे बढ़के अलग-लग domains में CNN को कैसे apply किया जाता है वो सीख सकते हो जैसे कि object detection की field में CNNs बहुत use होते है image segmentation की field में CNNs बहुत use होते है तो ये सारी चीज़े आप सीख सकते हो again if I go back to the curriculum तो यहाँ पे ये जो section B है ये पूरा का पूरा dedicated है to CNNs तो यहाँ पर you can see सबसे पहले ये बताया गया है कि multi-layer perceptrons या फिर ANN में ऐसी क्या problem है कि वो image-based data के उपर अच्छा काम नहीं करती उसके बाद ये discuss किया गया है कि CNN के क्या advantages है उसके बाद convolution के कुछ operations हुए है जिसमें आप kernels और filters बनाना सीखते हो image का mathematical representation सीखते हो striding and padding के concept सीखते हो फिर यहाँ पर जो जो activation functions use किये जाते हैं CNN में उनके बारे में सीखते हो mostly आप relu use करते हो और relu के variants यूज़ करते हो उसके बाद pooling layers का concept क्या होता है fully connected layers को कैसे utilize किया जाता है कौन से loss functions यहाँ पर use किये जाते हैं सब कुछ सीखते हो and once you are done with all this यह fundamentals आपने सीख लिए फिर आप सीखते हो कि CNN का architecture कैसे build होता है using all these things so layers को कैसे stack किया जाता है feature maps कैसे बनते हैं और आप CNN को कैसे visualize कर सकते हो यह सारी चीज़ आप यहाँ पर सीखते हो ठीक है तो existing data को कैसे आप better utilize कर पाओ यह सब आपको सीखना होता है फिर आप पुराने architectures में jump करते हो और आप सीखते हो कि historically CNN architectures कैसे evolve हुए तो बहुत सारे architectures आपको पढ़ने है Lennet 5 हुआ, AlexNet हुआ, VGG हुआ, Inception हुआ, ResNet हुआ, MobileNet हुआ यह सारी चीज़े आपको सीखनी है और आपको साथी साथ यह भी सीखना है कि हर नए architecture में ऐसी क्या चीज़ आई जिसकी वज़े से वो इतने famous हुए ठीक है And lastly, आप सीखते हो concept of transfer learning and how to handle pre-trained model जहाँ पे आप यह existing architectures उठाते हो जो एक बहुत बड़े आपको again इस playlist में आना है और इस playlist में आपको इस video से start करना है जहाँ पे आपने last छोड़ा था hyper parameter tuning वाला वीडियो उसके just बाद से CNN मैंने पढ़ाना शुरू किया है CNN का biology क्या है convolution operation क्या है padding or strides क्या है pooling operation क्या है और उसके बाद कुछ architectures मैंने discuss की है data augmentation का concept क्या है फिर pre-trained models और transfer learning का concept यहाँ पे पढ़ाया है CNN को कैसे visualize किया जा सकता है वो पढ़ाया है transfer learning एक dataset पे लगा के दिखाया है और lastly functional model API पढ़ाया है केरास का जो आपको बहुत help करता है CNNs build करने के लिए अगर आपने इतना पढ़ लिया तो it will be a very good start for CNN ठीक है तो यह हो गया आपका section number 3 again section number 3 खतम होने के बाद I would recommend कि आप आगे बढ़ो और कुछ projects करो जैसे कि एक simple project हो सकता है cat dog classifier जो मैंने करके भी दिखाया है हमारी playlist में you can also do something like emotion detection जहाँ पर आप Kaggle पर जा सकते हो वहाँ पर data set download कर लो जहाँ पर अलग-अलग expressions है photos में anger, happiness, sadness और उनके बीच में classification करने की कोशिच करो you can also build a self-driving car अगर आपने object detection वगेरा का concept पढ़ लिया है but यह थोड़ा advanced level है so I would not recommend straight away थोड़ा बाद में कर सकते हो chest image का x-rays का photo देख करके यह बताना की किसी को बिमारी है या नहीं तो इस तरह के बहुत सारे data sets आपको Kaggle पर मिल जाएंगे आपको बस जाना है, search करना है and the good part is कि उन data sets के उपर already आपको notebooks भी मिल जाएंगे तो this was section number 3 now let's move on to section number 4 which is recurrent neural networks अच्छा, recurrent neural networks में घुसने के पहले एक चीज में आपको बताना भूल गया ये object detection और advanced CNN वाला part मैंने आपको नहीं बताया ये भी मैंने curriculum में add कर रखा है so यहाँ पर एक section है object detection and localization ये भी एक बहुत important part है अगर आप computer vision engineer बनना चाहते हो तो आपको ये सब कुछ बहुत अच्छे से cover करना पड़ेगा so यहाँ पर आपको कुछ modern architectures cover करने पड़ेंगे जैसे RCNN, YOLO, mask RCNN और यहीं पर आप अलग-लग type के applications देखोगे object detection हुआ, image segmentation हुआ फिर आपके कुछ और architectures हैं जो आप segmentation में use करते हो जैसे की unit हुआ, FCN हुआ फिर images कैसे आप generate कर सकते हो with the help of neural networks वो भी एक बहुत important field है तो यहाँ पर आप पड़ोगे auto encoders का concept variational auto encoders का concept और फिर generative adversarial networks as in GANs, यह भी बहुत famous है तो इसमें DCGAN is very famous इसके बारे में आप पढ़ सकते हो और क्या-क्या applications आप बना सकते हो you can build a model that can generate images you can build a model that can enhance existing images तो यह सारी चीज़े भी आप कर सकते हो the only problem is कि यह सारी चीज़े आपको मेरे YouTube channel पे नहीं मिलेंगी but इसके लिए भी मैंने एक resource curate किया है so एक course है बहुत बढ़िया Stanford का और this course का नाम है Deep Learning for Computer Vision अगर आप इस course में जाते हो तो यहाँ पे around 16 lectures है actually यहाँ पे क्या हमें lectures दिखाई देंगे क्या एक काम करते हैं let's go to YouTube and let's search for CS231N this playlist इसमें 16 videos है और इन videos में CNNs कैसे बनाया जाता है यह सब तो बताया है गया है बट थोड़ा आगे जा करके object detection and segmentation और generative models के उपर भी आपको lectures मिल जाएंगे तो you can follow this lecture this playlist इस playlist में आपको यह पूरा part मिल जाएगा यह वाला I'm sorry this part this much ठीक है तो बट यह part आप तभी cover करना जब you are specially planning to become a computer vision engineer अगर आप computer vision की domain में focus करना चाहते हो तभी आप यह वाला part करना otherwise keep it optional आप सिर्फ CNNs का fundamentals भी पढ़ लोगे तो भी आपका काम चल जाएगा deep learning में but अगर आप specialize करना चाहते हो computer vision की domain में जाना चाहते हो तो फिर यह वाला part आपको रखना चाहिए in fact what I will do is I will write it optional यहाँ पे मैं लिख देता हू इस यह पे that this part is optional and only for people who are targeting the computer vision role ठेक है so yeah now let's go back and let's move on to the next section that is recurrent neural networks ठेक है तो recurrent neural networks क्या होते है recurrent neural networks आपको आपको special kind of neural networks जो बहुत अच्छा perform करते है textual data के उपर ठेक है इनका design थोड़ा अलग होता है ANN से और CNN से और इस तरीके से बना होता है कि textual data के उपर इनका performance बहुत अच्छा रहता है textual data से ज़ादा अच्छा term रहेगा actually sequential data तो कभी भी अगर आपके बास sequential data है तो आप RNN उसके उपर apply कर सकते हो क्या-क्या पढ़ना पढ़ेगा आपको RNNs के लिए RNNs में आपको सबसे पहले RNN का architecture पढ़ना पढ़ेगा RNN को कैसे train किया जाता है उसके अंदर back propagation का concept कैसे लगाया जाता है यह सब कुछ आपको पढ़ना पढ़ेगा उसके बाद RNNs के कुछ variants होते हैं जो RNNs से भी अच्छा perform करते हैं उनके बारे में आपको पढ़ना पढ़ेगा जैसे कि LSTM and GR use उसके बाद RNNs को use करके आप complex architectures कैसे बना सकते हो उसके बारे में आपको थोड़ा पढ़ना पढ़ेगा जैसे कि आप multiple RNNs को stack करके deep RNNs कैसे बना सकते हो या फिर आप bi-directional RNNs कैसे बना सकते हो यह सारे concepts आपको यहाँ पढ़ने है कहां से आपको यह सब कुछ पढ़ने को मिलेगा अगें एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ curriculum में मैंने जो जो लिखा है so you can see C वाला जो section है that is dedicated to recurrent neural network architecture of RNNs forward propagation कैसे होता है back propagation कैसे होता है इस पूरे पार्ट में आप समझ जाओगे कि पूरा training कैसे हो रहा है उसके बाद क्या-क्या challenges आते हैं RNNs को train करने में vanishing gradient problem exploding gradient problem उसके बाद क्या advanced architectures हैं LSTM हुआ, GREU हुआ और फिर आप इनके थूँ क्या-क्या experiment कर सकते हो तो deep RNNs हुए, bidirectional RNNs हुए और फिर कुछ applications जो आप RNN की help से बना सकते हो again if you want to learn you can go to my playlist और इस playlist में आपको जाना है यहाँ पर, इस वीडियो के पास यहाँ पर एकदम शुरू से मैंने discuss किया है RNNs की जरूरत क्यों पड़ी, RNNs क्या होते हैं RNNs की help से sentiment analysis का एक छोड़ादा project कराया है types of RNNs बताएं back propagation कैसे काम करता है problems with RNN, LSTM, LSTM का architecture GRUs, deep RNN and bidirectional RNNs यहाँ तक अगर आप आजाओगे तो आप इतना cover कर लोगे this much you will be able to cover and again I would recommend कि अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हो तो कुछ projects आपको बनाने चाहिए किस तरह के projects आप बना सकते हो बहुत प्यारा से एक project होता है next word prediction का, मुझे लगता है मैंने यह देटा के ओपर अच्छा perform करता है तो time series based data भी sequential होता है तो आप time series forecasting कर सकते हो sentiment analysis भी कर सकते हो because after all sentiment analysis is textual data तो textual data के ओपर it will give very good results and और कुछ advanced projects भी कर सकते हो जैसे कि parts of speech tagging बगरा बट यह अगे थोड़ा advanced level पे है यह मैं recommend करूँगा जब आप transformers या फिर seek to seek models थोड़ा पढ़ लो ठीक है बट यह जो भी है this is section number 4 और अब move करते हैं इस पूरे के पूरे curriculum के सबसे important part पे that is transformers ठीक है so transformers वाले section को मैं इसलिए सबसे important बोला रहा हूँ because शायद आपको भी पता होगा जो gen AI और elements की पूरी field है वो इसी section से originate की है so transformers पढ़ने के पहले आपको थोड़ा सा seek to seek models के बारे में पढ़ना पढ़ता है seek to seek models है those models जो ऐसे data sets के उपर बहुत अच्छा काम करते हैं जहांपे input data भी sequential data है और output data भी sequential data है जैसे की question answering data जहांपे question भी एक text है answer भी एक text है तो आपको सबसे पहले इस section में पढ़ना है encoder, decoder, attention के बारे में I'm sorry encoder, decoder, architecture के बारे में एकदम जो original encoder, decoder, architecture था Elias Kids Keyver ने जो propose किया था जहांपे RNNs का usage है वो आपको सबसे पहले पढ़ना है वहांपे क्या problem आई वो आपको पढ़ना है फिर उस problem को solve करने के लिए attention mechanism आया उसके बारे में आपको पढ़ना है उसके बारे में आपको पढ़ना है so attention mechanism में भी दो बहुत famous attention mechanisms है one is Bardenow, second is Luong ये दोनों आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है उसके बाद आपको ये पढ़ना है कि अगर encoder, decoder architecture में RNN यूज करते हो तो क्या problem होती है training क्यों slow हो जाती है और फिर आता है सबसे important part transformer architecture जहाँ पर आप self attention वगेरा का concept पढ़ते हो positional encoding का concept पढ़ते हो और ये सीखते हो कि कैसे transformer architecture में आ करके बहुत बड़ी problem solve की ठीक है तो ये first part है इस section का and एक बार जब आप transformer architecture पढ़ लेते हो तो फिर आप second part में move कर सकते हो जहाँ पर आप अलग-अलग type के transformer architectures के बारे में पढ़ते हो जैसे की BERT and GPT उसके बाद आप ये सीखते हो कि transformers को pre-trained कैसे किया जाता है बहुत बड़े data set के उपर और फिर आप ये सिखते हो कि pre-trained transformer को आप fine tune कैसे करते हो अपने given data set के उपर and lastly transformers को कैसे optimize किया जा सकता है ये पूरा चीज मिला करके ये section बनता है ये तो हो गया बहुत ही छोटा सा description अगर आपको एक detailed topic wise discussion चाहिए तो फिर आप यहाँ पर जा सकते हो यहाँ पर मैंने completely अलग section मना रखा है seek to seek networks और transformers के लिए you can see you start with encoder decoder networks क्यों आप सीखना चाहिए ये आपको बताया गया यहाँ पर उसके बाद क्या-क्या components होते है encoder decoder network के सबसे पहले आप encoder सीखते हो encoder में क्या-क्या होता है उसका architecture क्या होता है फिर आप decoder के बारे में पढ़ते हो कि वो कैसे autoregressive तरीके से output print करता है encoder decoder का mathematical formulation implementation details teacher forcing का concept क्या-क्या limitation होते है encoder decoder models के फिर उनको कैसे solve करता है attention mechanism attention mechanism में भी अलग-लग type के attention mechanisms है additive as in bard now, multiplicative as in long, उसके बाद attention mechanism में क्या-क्या steps होते हैं उनको कैसे implement किया जाता है और उसका visualization attention mechanism का visualization is also a very important topic फिर आता है कि RNN based encoder decoder architecture में क्या problems होती है और फिर उनको कैसे solve करता है transformer architecture, transformer architecture पढ़ने के process में you learn about self attention, positional encoding, multi head attention, query key values, vectors जो आप सुनाओगा आपने बहुत famous है positional encoding, how feed forward neural networks are used in transformer architecture, how layer normalization is used, how residual connections are used, यह सब कुछ आप पढ़ते हो, उसके बाद आप encoder collect से study कर सकते हो, decoder collect से study कर सकते हो, चाहो तो खुद से implement करके देख सकते हो, पूरा का पूरा transformer architecture, तो यह हो गया यहां तक this much एक बार जब आपने transformer architecture पढ़ लिया, तो फिर आप आगे बढ़के सीख सकते हो, types of transformers जिसमें आता है, but उसका architecture, pre-training कैसे की जाती है, उसके बाद GPT, GPT का architecture और उसकी training कैसे की जाती है, उसके बाद बहुत कुछ और famous transformers है, Roberta है, Albert है, T5 है, यह सारे architectures आप study कर सकते हो, उसके बाद एक बाद जब अपने architectures पढ़ लिये, तो फिर आप transformers को कैसे fine-tune किया जा सकता है, वो पढ़ सकते हो, transfer learning का concept, step-by-step fine-tuning कैसे की जाती है, what are the best practices, what are the common fine-tuning tasks that you perform, और एक बार जब आपने fine-tuning कर ली, तो थोड़ा बहुत आपको idea होना चाहिए, कि pre-training आप कैसे करते हो, हलाँ कि pre-training आप generally खुद से नहीं करते हैं, but फिर भी pre-training के बारे में आपको idea होना चाहिए, pre-training में क्या-क्या objectives होते हैं, mask language modeling, causal language modeling, data को कैसे prepare किया जाता है, as in, what are the different tokenization strategies that you use, उसके बाद training के लिए क्या-क्या strategies यूज की जाती है, because बहुत बड़े data set पर train करना है, तो distributed training कैसे perform की जाती है, GPUs को कैसे handle किया जाता है, what are the different types of optimizations that you implement during pre-training, what are the challenges in pre-training, computer resources, data की quality और quantity, उसके बाद बहुत important है कि pre-trained models का evaluation कैसे होता है, benchmarking के लिए कौन से metrics आप use करते हो, and lastly, you talk about, you study about optimization, कि कैसे आप अलग-लग तरीकों से optimize कर सकते हो, transformer के inference को, so computational challenges के बारे में आप पढ़ोगे, अलग-लग type के optimization techniques पढ़ोगे, जिसमें आप ये सीखोगे कि attention mechanism को कैसे और improve किया जा सकता है, इसमें attention mechanism के अलग-लग variants आप पढ़ोगे, उसके बाद model का compression पढ़ोगे, because आपको कई बार on-device predictions देने होते हैं, inference देना होता है, तो उसके लिए you need की model का size थोड़ा कम हो जाए, तो quantization का concept, pruning का concept, knowledge distillation का concept, ये सब कुछ आप यहाँ पर पढ़ते हो, hardware के बारे में भी आपको थोड़ा idea होना चाहिए, there are different kinds of hardwares coming out, जो specially design के जा रहे हैं, deep learning models को train करने के लिए, transformers को train करने के लिए, तो उनके बारे में आपको पढ़ना पढ़ता है, parallelism कैसे लाया जा सकता है, during training, उसके बारे में आप पढ़ सकते हो, and अलग-अलग tools जो आप यूज करते हो, इस पूरे process में, उसके बारे में भी आप पढ़ सकते हो, ठेक है, and lastly, इस सब कुछ पढ़ने के बाद, what you can do is, कि आप कुछ NLP-based applications बना सकते हो, using transformers, like test, text classification, जहांपे आप sentiment analysis कर सकते हो, topic classification कर सकते हो, question answering system बना सकते हो, machine translation कर सकते हो, as in, एक language से दूसरे language में translate करने का application, text summarizer बना सकते हो, language generate करने का tool बना सकते हो, named entity recognition करके देख सकते हो, these are some of the things that you can do with the help of transformer and fine-tuning transformers, तो इतना अगर आपने कर लिया, तो फिर आपका ये वाला section complete हो जाएगा, और obviously, इस section के complete होने के process में, you should also do some projects, यहाँ पे कुछ projects लिखे हो हैं, जो मैंने भी आपको बताए भी, machine translation is a good project, text summarization is a good project, named entity recognition, question answering, all of these are really good projects, again, इन सब का data set आपको Kaggle पे मिल जाएगा, बहुत जादा आपको महनत नहीं करनी है, अगर आप pre-trained models use कर रहे हो, fine tuning में हो सकता है, आपको थोड़ी महनत करनी पड़े, बढ़ अगें, यह सब कुछ थोड़ा आगे का है, अगर आप यह सोच रहे हो कि कहां से पढ़ना चाहिए, आपको यह सब कुछ, तो अगें आप जा सकते हो मेरे playlist में, और आप इस वीडियो से शुरू कर सकते हो, कहानी LLMs की, उसके बाद encoder, decoder का architecture, attention mechanism क्या होता है, bardenow versus luong attention क्या होता है, transformer, self attention, उसके बाद, multi head attention, positional encoding, layer normalization, encoder का architecture, mask self attention क्या होता है, cross attention क्या होता है, transformer का decoder architecture, और transformer का inference, तो अगर आप ये playlist follow करोगे, तो आप इतना सीख जाओगे, this much you will learn, this much you will learn, ये birth, GPT, pre-training, और fine tuning ये सब मैंने अभी cover नहीं किया है, मेरे playlist में, I am planning to cover them soon, तो यहाँ पे आपको, वो सब कुछ भी मिल जाएग updated, अगर आपको आज ही चाहिए है, तो again I will share a very good resource with you, so there is this course called CS 224N, CS 224N, और ये again Stanford का course है, but for NLP, इसमें around 23 lectures है, और इसमें everything is covered, in a very very detailed manner, so RNN से start हुआ है, इसमें LSTM बगेरा पढ़ाया गया है, फिट तुरण Transformers पर ये लोग move कर गया है, फिर यहाँ पर pre-training का concept पढ़ाया गया है, उसके बाद, अलग-लग applications आपको करके दिखाये गया है, natural language generation क्या से होता है, question answering क्या से होता है, उसके बाद, language models के उपर थोड़ा आवार काम किया गया है, code generation का concept पढ़ाया गया है, hugging face एक्सेटरा के उपर भी काम कराया गया, so basically यहाँ पर अच्छली उतना detailed curriculum नहीं है, अगर आप यहाँ पर जाओगे ना, इनके official website पर, तो आपको ज़्यादा detailed curriculum बिलेगा, you can actually download the PDFs, and you can see कि, इन लोगों ने क्या क्या, महाँ पर cover किया है, coursework, यहाँ पर आपको जाना है, ओके नहीं, यहाँ पर कहीं पर आपको सारा detail मिल जाएगा, हाँ, यहाँ पर, if you go to slides and notes, तो आपको हर lecture के slides और notes मिल जाएगे, जिसमें आप जागर के देख सकते हो, detail में कि क्या-क्या पढ़ाया गया है, ठीक है, तो, you can just go through this, ठीक है, इससे आपको काफी idea मिल जाएगा, बाकि, if you like my style of teaching, तो मैं बहुत जल्दी, यह जो बचे वे topics हैं, वो इस playlist में add करने वालों, तो आप मेरे playlist से भी पढ़ सकते हो, ठीक है, तो this was section 5, and the most important section, अगर आपने यह अच्छे से master कर लिया, तो फिर आप जब Gen AI पढ़ने जाओगे, LLMs पढ़ने जाओगे, तो आपको बहुत आसानी हो जाएगी, और आप चीजे बहुत आसानी से समझ पाओगे, ठीक है, and now let's come to the last section of this curriculum, that is unsupervised deep learning, अभी तक जो भी आप पढ़ रहे थे, that was supervised deep learning, now we'll study about unsupervised deep learning, so unsupervised deep learning में आपको, होते तो बहुत चीजे हैं, पहले बहुत सारे architectures थे, पर आप उनमें से बहुत सारे obsolete हो गया हैं, यूज नहीं होते हैं, तो जो दो major architectures अभी भी यूज हो रहे हैं, और important हैं, वो आपको सीखने हैं, और उनका नाम है autoencoders and GANS, ठीक है, तो autoencoders, तो मेरे channel पर आपको नहीं मिलेगा, GANS के उपर मैंने एक lecture record किया है, उसका link भी मैं resource में add कर दूँँगा, यह दो architectures अगर आपने पढ़ लिये, तो mostly you are covered, इन दोनों के बारे में वैसे मैंने CNN में add कर रखा है, तो अगर आपने CNN के time ही पढ़ लिया, तो फिर आपको अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, और अगर आपने CNN के time पर नहीं पढ़ा, तो आप अलग से भी इनको cover कर सकते हो, I am planning to add these two topics in detail in my playlist soon, तो अगर आप मेरे playlist में future में आके देखोगे, तो hopefully आपको यह videos वहाँ पे मिल जाएंगे, but yeah, this is a detailed curriculum, जो अगर आपने follow कर लिया अगले six months, तो आपको काफी बढ़िया knowledge हो जाएगा deep learning के बारे में, आपने जो भी discussion किया है, वो mostly theoretical था, मतलब क्या-क्या आपको पढ़ना चाहिए, कहां से पढ़ना चाहिए, कौन से videos देखने चाहिए, but यह सब कुछ पढ़ने के process में आप realize करोगे, और छोटे-छोटे projects बनाने के process में आप realize करोगे, कि आपको कुछ-कुछ tools भी सीखने पढ़ेंगे, तो वो tools क्या-क्या है, वो मैं आपको एक बार बता देना चाहता हूँ, so अलग-लग domain के tools आपको use करने पढ़ते हैं, और यह बहुत exhaustive list है, मतलब हर चीज मैंने आप include किया है, it's not at all necessary कि यहाँ पे लिखा हूँ हर tool आपको master करना है, but just आपको knowledge होना चीए, इसलिए मैंने यहाँ पे mention कर दिया है, so सबसे पहले तो आपको deep learning की, कोई ना कोई library को master करना पड़ेगा, so आपके पास जो options हैं, वो है TensorFlow और PyTorch का, तो शुरू में आप TensorFlow से अपना काम चला सकते हो, TensorFlow और Keras के combination से अपना काम चला सकते हो, it would be easy, but जैसे ही आप transformer वाले section में पहुँचोगे, उसके बाद I would recommend आप PyTorch भी सीख लो, so सीखना आपको दोनों है, one option is आप सिर्फ PyTorch सीखो, second option is आप दोनों सीख लो, पहले TensorFlow केरा सीख लो, transformer तक पहुंचते पहुंचते, PyTorch सीख लो, again मैंने resources आड कर रखे हैं, अगर आप कहां से सीखना चाहते हो, यहाँ पर मैंने लिख रखा है, YouTube चैनल से में अगर आप जाते हो, तो PyTorch सीखने के लिए, Face का जो transformer library है, भू भी आपको सीखना चाहिए, और यह libraries में डाल दिया है मैंने, बट यह on the go आप सीख जाओगे, जब आप transformer वाले section में पहुंच जाओगे, इसका implementation केरास में भी है, और PyTorch में भी है, तो यह भी एक important library है, उसके बाद आता है experimentation, so let's say आप एक project बना रहे हैं, उसमें अलग-लग architectures try out कर रहे हैं, and you want to compare those architectures, तो कही ना कहीं पर आपको सब कुछ information store करके रखना पड़ेगा, तो वो experimentation के लिए जो tools आप use करते हो, वो आपको आने चाहिए, deep learning specific एक tool है, जिसको हम tensor board बुलाते हैं, जो tensorflow के universe से आता है, this is a good tool, और if you are coming from machine learning, you can also use MLflow, डोनो tools को आप use कर सकते हो, tensorflow का एक video है मेरे playlist में, MLflow पे I am going to upload some videos very soon, so आप मेरा channel चेक कर सकते हो, उसके बाद आता है hyper parameter tuning, इसके बारे में मैंने आपको second section में बताया था, कि कैसे आप अपने deep learning neural network को improve कर सकते हो, तो वहाँ पे hyper parameter tuning is a concept, तो one option is Keras Tuner, इसका video deep learning playlist में है, and second is Optuna, Optuna is also a very good library to hyper parameter tune deep learning neural networks, तो Optuna के ओपर भी मेरे channel पे एक video है, I hope मैंने link add कर रखा है resource में, ठीक है, उसके बाद deployment की तरफ अगर आप जाते हो, तो let's say आपने सिर्फ projects build नहीं करने हैं, आपको उसको deploy भी करना है, तो deployment के लिए फिर आपको कुछ चीज़े सीखनी पढ़ेंगी, जैसी कि Docker कैसे create किया जाता है, deep learning projects के around, fast API का usage, models को website में convert करने के लिए, kubernetes का usage, अगर आप एक multi container deployment करना चाहते हो, TF serving is a library, जो advanced deployment strategies implement करने में आपको help करती है, and same with taught serve, these are some advanced libraries, थोड़ा भी अगर आप MLOps पढ़े हो, तो शायद आपको इस सारे terms familiar लग रहे होंगे, उसके बाद obviously अगर आप deployment की बात कर रहे हो, तो आपको cloud platforms का knowledge होना चीए, सारे सीखने की ज़रूरत नहीं है, इन में से कोई एक भी अगर आपने अच्छे से सीख लिया, तो फिर it's enough, I would recommend go for AWS, because majority of the companies they ask for AWS, उसके बाद आता है distributed training, especially अगर आप एक बड़े neural network को train कर रहे हो, एक single machine पर उसको train कर पाना possible नहीं होता, तो multiple machines use के जाती है, in parallel, तो इसके लिए भी अलग-लग libraries है, DeepSpeed is a very famous library, even PyTorch Lightning, जो एक PyTorch-based library है, उसमें भी आप कोई feature मिलता है, कि आप distributed training कर सकते हो, तो यह थोड़ा advanced level है, generally most of the interviews में आप से यह सब नहीं पूछा जाएगा, but let's say आप topper बनना चाहते हो, तो आप यह सारी चीज़े पढ़ सकते हो, pre-trained model के लिए अलग-लग websites है, जहां से आप pre-trained models download कर सकते हो, one of the most important websites is hugging phase, most likely आपने सुना होगा, similarly TensorFlow Hub and PyTorch Hub is also there, you can go and explore, यहापे आपको बहुत तरह के models मिल जाएगे, ज़्यादा time नहीं है, तो एक बार hugging phase जा करके definitely explore करना, वहापे आपको हर type का ML model मिलता है, DL model मिलता है, ठीक है, and lastly data versioning, because बहुत सारा data involved है, तो उसका versioning is also important, तो you can learn about DVC and Daxter, ठीक है, DVC के उपर I'll be making a video soon, so again आप मेरे channel पे follow करके भी, अपना काम निकाल सकते हो, ठीक है, these are some of the tools, जो आपको आने चाहिए, जाजा जो important वाले tools है, उनके resources मैंने बता दिये, बाकि आप on the go, थोड़ा-थोड़ा explore करके सीख सकते हो, again I'm saying, you don't have to learn everything, this is basically for someone who is like, very-very advanced level, उसको ये सब कुछ आना चाहिए, but since you are a beginner, इसका 50% भी अगर आपको आता है, you are in a good position, ठीक है, resources को एक बार मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ, मैंने एक ये CSV file बना रखी है, Excel file बना रखी है, यहाँ पे मैंने अलग-लग sheets बना रखी है, मैंने आपको दिखा रखा है already, second is online courses, तो यहाँ पे मैंने कुछ-कुछ courses का list दे रखा है, जो मैंने खुद पढ़ा है, एक ये बहुत अच्छा course है, अगर आप मेरा playlist नहीं follow करना चाहते है, तो you can follow this course on Coursera, it's by Android, और बहुत ही बहुत ही बढ़िया course है, और इसमें आपको सब कुछ covered मिलेगा, जो जो आपको मेरे playlist में मिलेगा, तो this is also a very good alternative, CS 224 मैंने बता दिया, 231 बता दिया, इस इस आपको बहुत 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 है, इसका बुक भी है वैसे, तो ये भी आप फॉलो कर सकते हो, और एक और बहुत अच्छा course है, I.I.T. Madras का, बाई, प्रोफेसर मितेश खाप्रा, ठीक है, तो this is also a very good course that you can follow, बहुत ही detailed है ये course भी, और अच्छा बढ़ा है, अगर आप मेरा प्लेलिस्ट फॉलो नहीं करना चाहते, तो you can follow this playlist as well, and these are the courses, जो आप फॉलो कर सकते हो, मैंने personally फॉलो किया, and I really loved them, YouTube channels के अगर आप बात करो, तो देरा multiple channels, मेरे channel पे आपको 100 days of deep learning मिल जाएगा, 3Blue1Brown के channel पे एक Neural Networks का playlist है, जो मैं आपको recommend करूँगा, कि please जा करके देखो, बहुत ही कम videos हैं, बट जो भी हैं, वो आपके अंदर ऐसा understanding develop करेंगे visually, जो शायद आपको कहीं भी और नहीं मिलेगा, तो प्लीज एक बार ये playlist आप जरूर देखना, Lewis Serrano के channel पे, if you go, you will find a playlist on deep learning, बहुत ही बढ़िया intuition डेवलप कर आते हैं, तो this is also a very good channel, यानि किचर, किल्चर, this is also a very good channel, Code Emporium में भी एक बहुत अच्छा playlist है, for deep learning, तो you can go and check that as well, आंदरिच कारपथी के channel पे, you will get very good videos around transformers, you can go check that, Umar Jamil, this is a channel which is very good for, again transformer based videos, next is Aladdin Person, this is a channel which has got very good videos on PyTorch, तो यह आप जाकर के देख सकते हो, and StatQuest के channel पे भी deep learning का playlist है, again visually बहुत अच्छे से समझा है, तो यह channels आप follow कर सकते हो, ठीक है, websites के अगर मैं बात करूँ, तो देरा certain websites, यहाँ पे आपको खूप सारा content मिलेगा, first is towards data science, यहाँ पे बहुत सारे blogs हैं, second is machine learning mastery, I really love this website, यहाँ पे आपको बहुत छोटे छोटे बट useful tutorials मिलेंगे, around deep learning and machine learning, क्या अगल पता ही होगा आपको, हर तरह का data set और उसके around notebooks के लिए, archive आपको definitely जाके check out करना चाहिए, यहाँ पे आपको सारे के सारे जो deep learning papers famous वाले हैं, वो मिल जाएंगे, and lastly papers with code, यह मैं personally बहुत use करता हूँ, जो भी papers famous वाले हैं, उनका code implementation आपको यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है, और अगर आप books की बात करो, तो मैंने last video में share किया था, मेरे favorite deep learning books, you can just go watch this video, you'll find the list of all the books, ठीक है, तो यह comprehensive deep learning resource का file मैंने बना के रख दिया है, आप बस जाओ और इसको access करो, और आपको almost सब कुछ मिल जाएगा, जो आपको deep learning सीखने के लिए चाहिए, ठीक है, lastly, एक बार यह सब कुछ अगर आपने cover कर लिया, उसके बाद क्या करना चाहिए, आपको वो discuss कर लेते हैं, एक बार अगर आपने deep learning master कर लिया, आपको तीन रस्ते हैं आगे बढ़ने के लिए, फर्स्ट इस कि आप gen AI और LLM की field में कूच जाओ, और इनको अच्छे से study करो, अभी market में पूरा धूम है इस topic का, there is a good chance कि आप hire हो जाओगे, second is you target NLP engineer role, जहां पे आप NLP applications कैसे build किया जाते हैं, with the help of deep learning, ये problem को solve करने उतर जाओ, and second, third option is to become a computer vision engineer, जो इस चीज़ पर focus करता है कि deep learning को use करके, computer vision problems को कैसे solve किया जा सकता है, ये तीनों fields में से आप किसी भी एक में आगे जा सकते हो, and मुझे ऐसा लगता है कि आप बहुत अच्छी job crack कर लोगे, ठीक है, तो with that, I'll conclude this deep learning roadmap, बहुत दिनों से मेरे पास ये request आ रही थी, to provide a detailed deep learning roadmap, I really hope, काफी मेहनत लगी, इसको compile करने में आपको पसंद आया, personally I feel, इस century में, जो सबसे powerful technology निकल के आई है, वो deep learning है, और मैं सच में ऐसा मानता हूँ कि, आज की rate में अगर कोई individual, deep learning को master कर ले, उसका market में, जो net worth है, वो बहुत जादा हो जाएगा, उसका value बहुत जादा है, उसको बहुत अच्छी job मिल जाएगी, so I really feel, if you are an engineering graduate, और you are someone, जो भी just jobs करने उतरा है, आपको definitely deep learning सीखना चाहिए, और बहुत दिल से सीखना चाहिए, just यह approach से मत उतरो की, यार मुझे जट से सीख करके, एक job crack करनी है, deep learning is very very interesting, जिस तरह की problems आप solve कर पाते हो, with the help of deep learning, trust me 20 साल पहले वो सब कुछ magic लगता होगा, but आज it is possible because of deep learning, तो learn deep learning because of deep learning, deep learning का जो beauty है, उसको थोड़ा समझने की कोशिश करो, तो आप शायद थोड़ा और बहतर सीख पाऊगे, ठीक है, तो with that, I'll conclude this roadmap, धीरे धीरे जैसे भी होता रहेगा, मैं इस roadmap को update करता रहूँगा, बाकि अगर आपको roadmap पसंद आया, वीडियो पसंद आया, तो please like करना, अपने friends के साथ share करना, और अगर आपने इस channel को subscribe नहीं किया है, तो हम इस channel पे constantly deep learning, machine learning related चीज़े डालते हैं, please do subscribe, मिलते हैं next video में, बाई!